नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग नट एंड bolts के टाइप्स के बारे में डिस्कस करेंगे और साथ ही ये भी जानेंगे कि ये कितने टाइप्स के होते हैं और कैसे काम करते हैं। यदि आप टेक्निकल लाइन में वर्क कर रहे हैं, चाहे आप आईटीआई में फीटर ट्रेड से हों या फिर इंजीनियर हो, आपको नट एंड बोल्ट का नाम उसके आकार के अनुसार आना ही चाहिए, क्योंकि जहां पर हम जिस नट एंड bolts की रिक्वायरमेंट है वहां पर अगर प्रॉपर उसी टाइप का नट एंड बोल्ट नहीं लगाते हैं तो वह अच्छे से होल्ड नहीं होगा, बार बार लूजनेस की प्रॉब्लम आती रहेगी। इसलिए नट एंड बोल्ट का पर्याप्त जानकारी होना आवश्यक है। तो चलिए बिना देर किए मोस्ट कॉमन यूज़ होने वाले नट एंड bolts के टाइप्स के बारे में उसके इमेज के साथ जानते हैं। एक बोल्ट में दो भाग होते हैं, एक शैंक और एक हेड। बोल्ट का जो बेलनाकार भाग होता है उसे शैंक कहा जाता है और उसके ऊपरी भाग जिसमें रिंच और एलन की ये सब लगा के खोलते हैं उस भाग को हेड कहते हैं। और इस हेड का शेप ये बताता है कि कौन सा नट लगेगा या फिर किस टाइप का नट यहाँ पर लगेगा, यानी कि हेड को देख के आप डिसाइड कर लेंगे हेड का जो शेप होगा उसी टाइप का नट उस बोल्ट में लगेगा। तो चलिए सबसे पहले हम bolts के टाइप देखते हैं। types of bolt में सबसे पहले नंबर पर है हेक्सागोनल हेडेड बोल्ट। यह बोल्ट मोस्ट कॉमन यूज होने वाला, जनरली हर टेम्पोररी जॉइंट में इस बोल्ट का उपयोग करते हैं। हेक्सागोनल हेड है यानी छः एंगल में मुड़ा हुआ है। तो इसके एंगल की बात करें तो यह 60 डिग्री पर हर एंगल पर मुड़ा हुआ होता है, क्योंकि 60 डिग्री में अगर आप 6 से गुणा करेंगे तो यह अपना एक चक्कर पूरा करेगा, यानी 360 डिग्री होगा। एंगल हमने इसलिए मेंशन किया क्योंकि जब हॉट टाइटनिंग आप करते हैं तो हेक्सागोनल हेड वाले बोल्ट टाइट करते हैं तो उस टाइम बहुत ही कम और एंगल को ध्यान में रखकर बोल्ट घुमाते हैं, जैसे 60 डिग्री, 120 डिग्री, तो आप उसमें मार्किंग कर सकते हैं और 60-60 डिग्री को एंगल मान करके उतना ही आप घुमा सकते हैं एक अंदाज से। और जो हेक्सागोनल बोल्ट है, हेक्सागोनल बोल्ट की लंबाई उसके हेड को छोड़ कर नापा जाता है। अगर हमने कहा कि 60-15 का ये आ, हमारा बोल्ट है तो उसमें उसका हेड छोड़ के वो पूरा 60 एम एम होगा, 60 एम एम होगा। नेक्स्ट देखते हैं bolt type में अगला है स्क्वायर हेडेड बोल्ट। नाम से ही क्लियर है कि बोल्ट का हेड स्क्वायर है यानी कि चौकोर है। 90 डिग्री एंगल पर मुड़े हुए इस बोल्ट का उपयोग भी बहुत कॉमन होता है। खासकर इसका उपयोग वहां किया जाता है जहां पर हेड को एक प्रॉपर गैप में एडजस्ट करना हो। यह गैप में चौकोर आकार का ही बना होता है, उसी में यह हेड फिट बैठ जाता है। यह गैप बोल्ट को घूमने नहीं देगा। आमतौर पर शाफ्ट के लिए बेयरिंग में इस स्क्वायर हेड का बोल्ट उपयोग किया जाता है। तीसरे नंबर पर है टी हेडेड बोल्ट। इस बोल्ट को अगर आप देखोगे तो यह इंग्लिश के टी अक्षर के आकार के जैसा होता है। इस बोल्ट का ज़्यादातर उपयोग क्लैंपिंग के लिए करते हैं या मशीन वाइज जिग फिक्सचर।
इन सभी को क्लैंप करने के लिए उपयोग किया जाता है। इस बोल्ट को आप इसके फोल्डिंग के क्लैंप में भी देख सकते हैं। इसके फोल्डिंग के क्लैंप में यही टी हेडेड बोल्ट लगा होता है। नेक्स्ट है cup head bolt. Cup head bolt का हेड गोला होता है और हेड के निचले हिस्से में चौकोर भाग बना होता है जो कि बोल्ट को कसते समय पकड़ मजबूत बनाता है। इस कप हेडेड बोल्ट का ज़्यादातर उपयोग लकड़ी के कामों में किया जाता है। अगला है हुक बोल्ट। इस बोल्ट के एक साइड के सिरे पर हुक बनी होती है और दूसरे साइड के सिरे पर थ्रेडिंग होती है, इसलिए इस प्रकार के बोल्ट को हुक बोल्ट कहा जाता है। इस हुक बोल्ट का उपयोग शेड बनाने के कामों में या छत के टीन के पन्नों को कसने के लिए किया जाता है। इसके अलावा सी चैनल को भी कसने के लिए इस बोल्ट का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट है आई बोल्ट। आई बोल्ट का एक सिरा गोल रिंग की तरह होता है, उसके नीचे थ्रेडिंग वाला भाग होता है। इसका उपयोग किसी भी प्रकार के ऑब्जेक्ट को उठाने के लिए किया जाता है। कुछ आई बोल्ट इतने मजबूत होते हैं कि उनका उपयोग भारी मशीनों को उठाने के लिए भी किया जाता है। ये अलग-अलग साइज़ के आते हैं। इनका उपयोग अधिकतर इंडस्ट्रियल जॉब को उठाने के लिए, मतलब जो बड़े, जैसे बड़े मोटर, हैवी मोटर हो गए या हैवी आपका कोई भी पार्ट हो गया, उसको उठाने के लिए किया जाता है। यह बोल्ट छोटे साइज से लेकर बड़े साइज तक हर वज़न के हिसाब से भी, मतलब कितनी कैपेसिटी है उसके हिसाब से अवेलेबल होते हैं। नेक्स्ट है cheese head bolt. Cheese head bolt cylindrical होता है, इसलिए इसे चीज हेड बोल्ट कहा जाता है। चीज हेड बोल्ट को उनके सिर के, मतलब जो उसका हेड है, उसके प्रकार से परिभाषित किया जाता है। जहां spanner का उपयोग किए बिना स्क्रू को टाइट करना चाहिए, वहां इस बोल्ट का उपयोग किया जाता है। इसके अलावा इसका उपयोग वहां किया जाता है जहां पर जगह, मतलब स्पेस कम हो, उस जगह पे इस बोल्ट का ज़्यादातर उपयोग किया जाता है। उसके बाद है countersunk head bolt. Countersunk bolt के हेड का ऊपरी सिरा सपाट होता है, मतलब बिल्कुल प्लेन होता है, और उसके निचले भाग का जो एंगल है वो 80 डिग्री तक होता है, लेकिन यह एप्लीकेशन के आधार पर अलग-अलग होता है। इस बोल्ट को flat head screw, flat head hex socket bolt या flat head socket cap bolt, hex head bolt के नाम से भी जाना जाता है। किसी भी जॉब या किसी सामग्री की सतह पर, मतलब किसी मटेरियल के सतह पर जब आप काउंटर संक हेड बोल्ट लगाते हैं, तब उसका हेड जॉब के काउंटर, मतलब जो उसका हेड है वो उस जॉब के यानी उस पार्ट के काउंटर में डूब जाता है, मतलब बैठ जाएगा, बिल्कुल प्लेन हो जाएगा। यानी इस स्क्रू का उपयोग तब किया जाता है जब हमको वैसा ज़रूरत हो जो मतलब उस पार्ट के साथ या उस कंपोनेंट के साथ बिल्कुल प्लेन फिट बैठ जाए, ऊपर उठा हुआ या उभरा हुआ न दिखे। अगला है फाउंडेशन बोल्ट। इन फाउंडेशन बोल्ट का उपयोग मुख्य रूप से बिल्डिंग, मैन्युफैक्चरिंग, बड़े मशीन, मशीन के फाउंडेशन और कंस्ट्रक्शन में किया जाता है। यह बोल्ट किसी भी ऑब्जेक्ट को फर्श के साथ नींव रखने के लिए उपयोग में लाया जाता है, इसलिए इसे फाउंडेशन बोल्ट कहते हैं। नेक्स्ट है टेपर हेडलेस बोल्ट। इस प्रकार के बोल्ट में हेड नहीं होता है, पर उसका सिरा जो है वो टेपर होता है, इसलिए इसे टेपर हेडलेस बोल्ट कहा जाता है। यह टेपर हेडलेस बोल्ट आवश्यकताओं के अनुसार विभिन्न आकार और डिज़ाइन में मिलते हैं।
जिनका उपयोग लॉकिंग सिस्टम, शाफ्ट या कपलिंग में किया जाता है। नेक्स्ट जो हमारा bolt type है वो है स्टड। इस इमेज में स्टड को आप देखकर समझ सकते हैं कि एक सिलेंड्रिकल स्टील का प्लेन पीस है, इसके दोनों साइड थ्रेड कटे हुए हैं या किसी केस में ये पूरा थ्रेडेड भी होता है। इसके एंड में किसी भी टाइप्स का कोई नट नहीं होता। इसका उपयोग पंप वगैरह को टाइट करने में किया जाता है, टाई रॉड के टाइप में भी इस्तेमाल करते हैं। ये तो थे मोस्ट कॉमन यूज होने वाले bolts के नाम और उनके काम। अब हम नट के टाइप्स के बारे में जान लेते हैं, जिसमें सबसे पहले नंबर पर है हेक्सागोनल नट। यह एक बहुत ही कॉमन नट जिसे आपने लगभग हर जगह कहीं ना कहीं देखा होगा। ये छह कोणीय होने के वजह से इसे हेक्सागोनल नट कहते हैं। इसके बाद है स्क्वायर नट। इस नट का उपयोग square bolt के साथ कंजक्शन किया जाता है। इस नट के लिए उपयोग किए जाने वाला spanner hexagonal नट की तुलना में स्क्वायर नट पर बेहतर पकड़ बना सकता है। नेक्स्ट है रिंग नट। यह रिंग जैसा देखने में होता है। इसके लिए एक स्पेशल सी टाइप का spanner आता है जो इसके बीच में स्लॉट दिए गए हैं, इसमें फिट होकर इसे ऑपरेट करते हैं, मतलब ये खुलता या बंद होता है। यह नट ज़्यादातर लॉक नट के रूप में उपयोग किया जाता है। अगला है कैप नट। यह एक हेक्सागोनल नट ही है, लेकिन इस नट के ऊपर कैप लगा हुआ होता है जो कि इसको जंग लगने से प्रिवेंट करता है। साथ ही यह इंड कैप की तरह भी काम आता है। अगला है coupling nut. Coupling nut long size के होते हैं। इनका उपयोग दो थ्रेडेड रॉड को आपस में कनेक्ट करने के लिए किया जाता है, इसीलिए इसे कपलिंग नट कहते हैं। नेक्स्ट है विंग नट। विंग नट नाम से ही पता चल रहा है कि इस नट का आकार विंग जैसा यानी कि पंख जैसा है। इसका उपयोग हम वहाँ करते हैं जहाँ बार-बार खोलना बंद करना हो, ताकि यह अंगूठे की मदद से भी आसानी से ऑपरेट किया जा सकता है। आप इस नट को हेक्सा ब्लेड में ज़रूर देखे होंगे। तो उम्मीद है दोस्तों, जो हमारे इंजीनियर फ्रेंड्स हैं, खास करके नए इंडस्ट्रियल फील्ड में जो गए हैं आईटीआई या डिप्लोमा करके, उनके लिए यह वीडियो जो कि नट बोल्ट के नाम पर इमेज सहित बहुत ही यूज़फुल साबित होगा। ऐसे ही वीडियोस की अपडेट पाते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और यदि आप अन्य किसी टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.